अब तक हमने जिन शिक्षाओं के विषय में चर्चा की वह मनुष्य को जड़ से अति मानसिक तक ले जाने का क्रम विकास की यात्रा है। अब हम शिक्षण के मूल सिद्धांत के विषय में बात करेंगे। जिस सिद्धांत के विषय में चर्चा करेंगे वह अपने स्वभाव में आंशिक रूप से प्रयोग किए जाने लायक ही नहीं, बल्कि यह सिद्धांत सभी गतिविधियों में लागू करने की एक तीव्र और अदम्य अभीप्सा है जो हमें करना चाहिए। सच्चे शिक्षण का पहला सिद्धांत है कि कुछ भी सिखाया नहीं जा सकता। अगर हम कहें कि शिक्षक कोई निदेशक या कार्य नियुक्त करने वाला नहीं है, बल्कि शिक्षक एक सहायक एवं मार्ग प्रदर्शक है। शिक्षक का काम सुझाना है, थोपना नहीं। शिक्षक विद्यार्थी को ज्ञान नहीं देता, वह उसे यह दिखाता है कि विद्यार्थी अपने लिए ज्ञान कैसे प्राप्त करे। शिक्षक विद्यार्थी के भीतर स्थित ज्ञान को बाहर प्रकट नहीं करता, वह केवल यह दिखाता है कि विद्यार्थी का ज्ञान कहाँ स्थित है और उसे बाहर लाने के लिए अभ्यस्त कराता है। शिक्षक बिना भेद किए, चाहे वो बालक हो या वयस्क, लड़का हो या लड़की, आवश्यक सहायता और पथ प्रदर्शन की मात्रा को घटा बढ़ा सकता है और शिक्षक इस तरीके से अभीप्सा को जागृत करने में सहायक हो सकता है। और दूसरा सिद्धांत यह है कि मन के विकास के लिए स्वयं बच्चों की सलाह ली जाए। बच्चों को ठोक पीट कर माता पिता या अध्यापक के इच्छा के अनुरूप करना एक अज्ञानतापूर्ण और गलत धारणा है। विद्यार्थी को अपनी प्रकृति के अनुसार, बच्चों के रुचि के अनुसार अपना विस्तार करने को प्रेरित करना चाहिए। अगर माता पिता या शिक्षक पहले से ही ये तय कर लें कि उनका बेटा या बेटी या विद्यार्थी उनके अनुसार गुण, क्षमता, विचार, विशेषताएं विकसित करे और वह उनके अनुसार ही डॉक्टर, इंजीनियर, खिलाड़ी, वैज्ञानिक, शोधकर्ता आदि बने, तो यह माता पिता और शिक्षक की बहुत बड़ी भूल होगी। माता पिता का इस प्रकार का व्यवहार मानव आत्मा पर स्वार्थपूर्ण अत्याचार और राष्ट्र पर एक घाव है, जिससे बालक मनुष्य के सर्वोत्तम कार्य के लाभ से अलग हो जाता है और परिणाम यह होता है कि बालक बालिका एक अपूर्ण, कृत्रिम, घटिया और सामान्य चीज स्वीकार करने के लिए बाध्य होता है।
हर मनुष्य के अंदर कुछ दिव्य अंश होता है जो उसका अपना निजी होता है और उसे पूर्णता और शक्ति पाने के लिए सुअवसर मिलते हैं जिसे वह स्वीकार कर सकता है या त्याग सकता है। शिक्षक का मुख्य काम है उसे खोजने, विकसित और उनका उपयोग करने में सहायता देना, और शिक्षा का मुख्य उद्देश्य भी यही होना चाहिए जिससे बालक बालिका यानी विद्यार्थी अपने भीतर की सर्वोत्तम शक्ति को बाहर निकाल सके। शिक्षा का तीसरा सिद्धांत है निकट से दूर की ओर काम करना, अर्थात दूरदर्शी होकर कार्य करना। या हम कह सकते हैं कि विद्यार्थी से जो होगा उसकी ओर जाना सदा ही मनुष्य के स्वभाव का आधार है। उसकी आत्मा बहुत सी चीज़ों पर निर्भर होता है, उसकी आनुवंशिकता, उसका परिवेश, उसकी राष्ट्रीयता, देश तथा धरती जहाँ से वो पोषण पाता है, वह हवा जिससे वो सांस लेता है तथा वो दृश्य, आवाज़ और आदतें जिनका वह आदी है, और यह सारी चीज़ें विद्यार्थी बालक बालिका के जाने बिना उसे ढालती है। तब एक शिक्षक को भी वहीं से शुरू करना चाहिए और उसके स्वभाव को उस जमीन में से जड़ों से नहीं उखाड़ देना चाहिए जहां उसे पनपना है, या फिर मन या विचार को नहीं हो घेरना चाहिए जिससे विद्यार्थी के लिए वह बिल्कुल अलग हो। यदि शिक्षक को लगे कि बाहर से कोई चीज़ विद्यार्थी के विचारों लाती है तो उसे मन पर बलपूर्वक आरोपित ना की जाए, बल्कि उसे प्रस्तावित करें, क्योंकि एक स्वतंत्रता और स्वाभाविक वृद्धि ही सच्चे विकास की शर्त है। बच्चों को उनके अनुरूप अनुभव प्राप्त करने के लिए शिक्षक के संरक्षण में छोड़ देना चाहिए। साथ ही शिक्षक माता पिता को यह भी ध्यान देना होगा कि सारे समय बच्चों के साथ और बच्चों को यह कहना कि ये मत कर, ऐसा मत कर, वो मत करो, इससे बच्चे अपने अंदर ही सिमट जाएंगे और उसके जीवन में ना साहस होगा और ना ही निर्भीकता। फिर उसका सहज विकास कैसे होगा? जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि अब तक की सभी सीरीज में सर्वांगीण विकास के लिए शारीरिक शिक्षा, प्राण, इंद्रियों और मन की शिक्षा और प्रशिक्षण का उल्लेख किया गया है। वे सभी शिक्षा भारत की प्राचीन शिक्षा के मुख्य अंग रहे हैं तथा उन शिक्षाओं को पुनः आधुनिक दुनिया में लाने का श्रेय the mother एवं महर्षि श्री अरविंद का है। इन्हीं दो महान आत्माओं के द्वारा लिखित पुस्तकों द्वारा ये सारे विचार लिए गए हैं। समर्पित है आप सभी को।